हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं लता और मेरे Lata terrace garden में आपका स्वागत है। और अभी हम सब देख रहे हैं कि बसंत ऋतु का आगमन हो चुका है और ऐसे में न तो बहुत ज़्यादा ठंडक है और न ही बहुत ज़्यादा गर्मी। मौसम बहुत ही अच्छा है और हमारे गार्डनिंग करने वाले फ्रेंड्स के लिए तो ये मौसम और भी अच्छा है। ऐसे में हमारे गार्डन में विंटर के फ्लावर भी मिल रहे हैं और समर के भी फ्लावर अब खिलने लगे हैं, तो हमें दोनों तरह के फ्लावर मिल रहे हैं। और कुछ दिनों के बाद लेकिन जब गर्मियाँ बहुत ज़्यादा होने लगेगी, मतलब कि पूरी तरह से जब गर्मी का मौसम आ जाएगा, तो हमारे जो गार्डनिंग करने वाले जो फ्रेंड्स हैं उनके पास ये समस्या आ जाएगी और जो विशेषकर टेरेस पे जो गार्डनिंग करते हैं उनके पास ये समस्या आने लगेगी कि हम अपने विंटर फ्लावर को इन गर्मियों में कैसे बचा कर रखें। और तो आज मैं इसी टॉपिक पे वीडियो बना रही हूँ कि हम अपने विंटर फ्लावर को कैसे सेव करें। अभी तो इतने सुंदर सुंदर विंटर के फ्लावर है, लेकिन गर्मी में ये झुलसने लगते हैं, तो हम इन्हें कैसे बचाएं और अगले सीजन के लिए किस तरह से इसके प्लांट को सुरक्षित रखें, तो इसी के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। लेकिन इसके पहले मैं एक महत्वपूर्ण बात ये भी बताना चाहती हूँ कि जो भी हमारे प्लांट्स होते हैं, जो भी परमानेंट प्लांट को छोड़कर जो सीजनल प्लांट है या फिर जो भी सॉफ्ट वाले प्लांट है, उसके पौधे को अगर हम सुरक्षित रखना चाहते हैं और चाहते हैं कि वे हमारे गार्डन में लंबे समय तक बने रहे और अच्छी तरह से फ्लावरिंग करे, तो मैं बताती हूँ कि उसके पॉट को मौसम के अनुसार उसके पॉट का जो जगह होता है उसे चेंज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर हम ऐसा करते रहे, मौसम के अनुसार उसे डिस्प्लेस करते रहे, तो वो बहुत ही अच्छा से हमारे गार्डन में वो पौधा बना रहेगा और लंबे समय तक फ्लावरिंग करेगा और लंबे समय तक उसका प्लांट हमारे गार्डन तक गार्डन में बना रहेगा। और ऐसा मैं अपने बहुत सारे प्लांट के साथ करती हूँ, जैसे मेरा कैक्टस वाला प्लांट हो गया, सर्कुलेंट प्लांट हो गया, जैसे इफोर्बिया मिली हो गया, ये सब प्लांट को मैं रेनी सीजन में शेड में रख देती हूँ। ये जरबेरा का प्लांट, इसे भी मैं रेनी सीजन में और जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगती है तो भी इसे मैं मैं शेड में रख देती हूँ। और जैसे कि पोर्चुला हुआ, मॉसरोज हुआ, उसे विंटर से बचाने के लिए मैं बड़े गमलों के पीछे रख देती हूँ, जिसके कारण वो विंटर में भी अच्छी तरह से बच के रहा और कुछ में तो विंटर में भी फ्लावरिंग आते रहा।
तो आज मैं इन्हीं केयर टिप्स को आपको भी बताऊँगी जिससे आप विंटर के प्लांट को भी बचाए रखेंगे। ये मेरा एक और प्लांट है डेंथस का, ये तीन सालों से मेरे गार्डन में बचा हुआ है और मैं ऐसे इसे बचा कर रखी हुई हूँ और इसमें अब बर्ड्स भी बन गए हैं, अब इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। तो ये भी मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले तो हमें विंटर के फ्लावर को बचाने के लिए अपने टेरेस पे ऐसे जगह का चुनाव करें जिधर छाया होती हो, जिधर धूप कम पड़ती हो, बाकी जगहों की अपेक्षा कम पड़ती हो, तो हम सारे गमलों को उसी तरफ़ शिफ्ट कर दें। जितने भी विंटर फ्लावरिंग है प्लांट है तो उसे हम उस तरह, उस तरफ़ रख सकते हैं। और एक काम करें, सारे गमलों को हम बिल्कुल ही पास पास रखें, बिल्कुल ही सटा कर रखते हैं तो वे एक दूसरे को का मॉइस्चर मेंटेन रखते हैं और एक दूसरे को ठंडक देते रहते हैं। और एक काम हमें करनी चाहिए, जो भी हमारे हार्डी प्लांट हो गए, जैसे हिबिकस हो गए, ये मोगरे की बेल, मोगरे की झाड़ हो गई, तो इन सब के बीच में भी हम विंटर फ्लावर के पॉट को रख सकते हैं और इनकी छाँव में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से भी ये प्लांट सुरक्षित रह जाता है। तो हम ऐसे करके भी प्लांट को बचा सकते हैं। और जितने भी हमारे हार्डी प्लांट है और जो धूप में रहने वाले प्लांट है, उसे हमें फुल सनलाइट में रख देनी चाहिए, उससे हमें कोई परेशानी नहीं होती है। तो जैसे ये आ, मेरा कागज़ फूल भी इसे बोलते हैं और बेगन बोलिया का भी फूल बोला जाता है, तो इसे भी आप धूप में रख सकते हैं। और और एक काम कर सकते हैं आप, परमानेंट प्लांट के साथ विंटर प्लांट और समर प्लांट को मिलाकर लगाएँ। इससे इससे ये भी फ़ायदा है कि ये परमानेंट प्लांट की छाँव में विंटर प्लांट और समर प्लांट हमारे सेव रहते हैं और अच्छे से फ्लावरिंग करते रहते हैं। मैं बहुत सारा ऐसा ही प्लांट की हूँ, जैसे कि ये परमानेंट प्लांट के साथ ही मैं विंटर प्लांट प्लांट को मिलाकर लगाई हूँ, जिसके कारण यहाँ नीचे में भी अडेंथस और क्रिस्थेमम का प्लांट है जो इसकी छाँव में भी सेव रहता है और सुरक्षित भी है। तो हम ऐसा करके भी इन प्लांट को सुरक्षित रख सकते हैं। और और भी यहाँ आप देख सकते हैं मेरे जो भी धूप वाले पौधे हैं, जैसे कि ये क्लांचोई हो गए जो धूप में अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं, इसे आप खुली छत में अच्छी तरह से माने धूप वाले जगह में अच्छी तरह से रख सकते हैं। इससे इन्हें कोई परेशानी नहीं होती है और फ्लावरिंग भी अच्छी तरह से होती रहती है। तो आप इन टिप्स को भी अपनाकर अपने गार्डन में ऐसा अरेंजमेंट कर सकते हैं और अपने पौधों को बचा सकते हैं। और भी मैं बतलाना चाहती हूँ कि देखिए यहाँ पे भी मेरे जो भी सर्कुलेंट्स हैं और भी जितने सारे सर्कुलेंट हैं, इसे भी आप धूप में रखिए और जो भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट है उसे इन बड़े गमलों को के पीछे भी आप इसे सुरक्षित रख सकते हैं।
तो इस तरह से भी हम अपने छोटे छोटे जुगाड़ लगा कर भी इन पौधों को सुरक्षित रखते हैं और मैं ऐसा ही करती हूँ। और इसके बाद मैं एक और उपाय बताना चाहती हूँ। मेरे कुछ गार्डनर फ्रेंड्स ऐसे भी हैं जो अपने गार्डन को विंटर फ्लावरिंग प्लांट से बहुत अच्छी तरह से सजा कर रखे हुए हैं और उनके गार्डन में विंटर फ्लावर अच्छी तरह से खिल रहे हैं, लेकिन वे चाहते हैं कि वे उनके पॉट के अरेंजमेंट में किसी तरह का भी चेंजिंग वे नहीं करना चाहते हैं तो वे क्या करें? तो उनके लिए मैं एक बहुत ही आसान सा उपाय बताना चाहती हूँ। वे अगर पॉट का अरेंजमेंट चेंज नहीं करना चाहते हैं तो वे ग्रीन नेट लगा सकते हैं और ये ग्रीन नेट आसानी से उपलब्ध हो जाता है और इसका price forty five rupees per metre से शुरू होता है और ये क्वालिटी के अनुसार ही मिलता है। आप जिस क्वालिटी का लें उसके अनुसार इसे आप लगा सकते हैं और इसे पूरी छत में लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे जिधर आपका विंटर फ्लावर है उधर आप लगा सकते हैं और ऐसे में प्लांट को धूप से बचा सकते हैं। तो आप ये भी उपाय कर सकते हैं और अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.